नमस्कार दोस्तों, हमारे अपनी यूट्यूब चैनल में आपका स्वागत है। दोस्तों, यदि आप भी 2023 का mppsc का प्री एग्ज़ाम दिए थे और आपका भी दोस्तों एग्ज़ाम एक क्वेश्चन या दो क्वेश्चन से जो है प्री नहीं निकल पाया था, रह गया था, तो वीडियो आपके लिए भी काफ़ी ज़्यादा महत्वपूर्ण है। आपसे रिक्वेस्ट है, आप चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो अच्छा लगे तो प्लीज़ फ्रेंड वीडियो को लाइक करें, शेयर करें। दोस्तों, mppsc 2023 के प्री को लेकर, प्री का जो रिजल्ट आया था उसको लेकर याचिका दाखिल की गई है और उसकी सुनवाई दोस्तों पहले तो दोस्तों 12 तारीख को होने वाली थी, लेकिन दोस्तों अब उसकी जो सुनवाई है 7 तारीख को जो है होने वाली है। ये दोस्तों सुनवाई इसीलिए हो रही है क्योंकि याचिकाकर्ताओं के जो वकील हैं अंशुल तिवारी जी, उन्होंने जो माननीय highcourt के जो जज थे जो सुनवाई कर रहे थे उनसे कहा कि सर 11 मार्च से तो जो है पेपर ही शुरू हो रहे हैं, तो 12 मार्च को सुनवाई करने का कुछ ज़्यादा औचित्य नहीं रह जाएगा, क्योंकि आप जो भी फैसला करेंगे उसका जो फ़ायदा है स्टूडेंट को नहीं मिल पाएगा। तो इसकी सुनवाई तो दोस्तों माननीय जो जज हैं highcourt के, उन्होंने जो है इसकी सुनवाई की जो डेट है वो सात अगस्त, सात मार्च सॉरी कर दी है। दोस्तों एक्चुअल मामला ये है कि एम पी, mppsc पर याचिकाकर्ताओं ने ये आरोप लगाया है कि बहुत सारे क्वेश्चन ऐसे हैं जिनके जो है mppsc ने गलत आंसर जो है दिए हैं। जी हाँ फ्रेंड्स, आपने सही सुना, जिनके जो है गलत रॉन्ग आंसर जो है mppsc ने दिए हैं और उसी के कारण हम जो है mppsc की प्री एग्जाम जो है नहीं क्वालिफाई कर पाए। और दोस्तों माननीय highcourt के जो जज हैं उन्होंने 50 स्टूडेंटों को जो है मेंस के फॉर्म भरने के लिए mppsc को आदेश भी दिया है कि इनके जो है आप फॉर्म भरवाइए। और अब दोस्तों इसकी जो सुनवाई है वो दोस्तों 7 मार्च को जो है होने वाली है। ठीक है फ्रेंड्स, तो देखते हैं दोस्तों क्या होता है। और दोस्तों एक और महत्वपूर्ण बात इसमें यह है कि ऐसा भी हो सकता है कि इसमें जो सुनवाई में जो याचिकाकर्ता शामिल है शामिल है उसके अलावा भी दोस्तों जो याचिकाकर्ता, जो स्टूडेंट, बहुत सारे स्टूडेंट ऐसे हैं जो शामिल नहीं हो पाए हैं, कोर्ट में केस नहीं कर पाए हैं, उनको भी जो है फ़ायदा मिलेगा कि नहीं मिलेगा इस पर भी कुछ हो सकता है। ऐसे भी कयास लगाए जा रहे हैं कि शायद जो भी फैसला होता है तो ऐसे स्टूडेंटों को भी फ़ायदा मिलेगा जो एक या दो क्वेश्चन से प्री एग्जाम नहीं क्वालिफाई कर पाए थे उन गलत क्वेश्चन के आंसर के कारण, लेकिन वो कोर्ट में नहीं आ पाए हैं, तो इस कारण कोर्ट उनको भी जो है दोस्तों आ, इस फैसले का फ़ायदा मिल सके। यानी कि दोस्तों जो भी फैसला होगा वो सभी स्टूडेंट पे जो है लागू हो सकता है, जो कोर्ट आए हैं या फिर दोस्तों नहीं आए हैं। ठीक है दोस्तों, तो दोस्तों देखते हैं 7 तारीख को क्या जो है फैसला होता है। जो भी फैसला होगा हम आपको जो है हमारे चैनल पर सबसे पहले आपको बताएंगे। तो ठीक है दोस्तों, यदि इस वीडियो को समराइज करें तो 2023 का जो एग्ज़ाम है उसमें प्री में मैं आपको बता दूं, प्री के रिजल्ट को लेकर mppsc पर स्टूडेंट ने ये आरोप लगाया, कोर्ट में केस किया कि इसमें बहुत सारे क्वेश्चन ऐसे थे, कुछ क्वेश्चन जिनके जो है mppsc ने गलत आंसर दिए हैं और उन गलत आंसरों के कारण हमारा प्री एक या दो क्वेश्चन से रुक गया। यदि उनके सही आंसर जो है मानता तो हमारा प्री जो है निकल जाता। mppsc एमपी highcourt ने उनकी बात सुनने के बाद उन सभी पचास स्टूडेंट को जो है मेंस के फॉर्म भरने के लिए जो है mppsc को आदेश दिया है। और इसकी सुनवाई दोस्तों बारह तारीख को जो है होने वाली थी, जिसमें mppsc के जो वकील और सचिव को जो है भी बुलाया गया था कि आपने इन क्वेश्चनों के आंसर ये क्यों माने थे। और बारह तारीख को सुनवाई होने वाली थी, लेकिन ग्यारह से जो है मेंस के पेपर शुरू हो रहे हैं, तो सात तारीख को इसकी सुनवाई हो रही है। जो याचिकाकर्ताओं के वकील थे अंशुल तिवारी जी, उनकी अनुरोध पर। तो ठीक है फ्रेंड, देखते हैं क्या होता है, जो भी अपडेट होगा हम आपको बताएंगे। धन्यवाद।